हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel crypto with Vishal. तो फाइनली फ्रेंड्स एक बड़ी न्यूज़ है यहाँ पे जो आप लोगों को मुझे देनी थी, और न्यूज़ ये है जो आप लोगों की स्क्रीन के सामने अभी आ रही है। काफ़ी दिनों से लोग परेशान थे कि यार बैंक्स की तरफ से हमें ईमेल्स आ रहे हैं, नोटिस आ रहे हैं कि अगर आपने Crypto के अंदर इन्वेस्टमेंट करा है तो वो इलीगल है, ऐसा है वैसा है, दस तरीके के चल रहे थे। मेरे को पर्सनली कोई ऐसा नोटिस नहीं आया, इस वजह से मैंने इस बारे में कोई वीडियो भी नहीं बनाया। पर अभी जो न्यूज़ आई है वो न्यूज़ ये है कि आरबीआई ने फाइनली जो भी बैंक्स हैं उन लोगों को बोला है कि भाई ये जो आप कर रहे हो किसी के भी साथ ये सब गलत है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक सर्कुलर आरबीआई ने निकाला है और कि मीडिया रिपोर्ट्स के थ्रू बेसिकली इन्हें पता चला है आरबीआई को कि कुछ बैंक्स हैं और एंटिटीज हैं ऐसी जो ये कर रही हैं, जो उनके कस्टमर्स हैं उनको बोल रही है इलीगल है यहाँ पे इन्वेस्ट करना। तो ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने फोर्थ मार्च 2020 को ऑलरेडी बोल दिया था यहाँ पे कि भैया ऐसा कोई भी रूल हमारी कंट्री में नहीं होगा। तो यहाँ पे एक ये बड़ी न्यूज़ है कि वो लोग जो इस बात से परेशान थे कि यार इंडिया में तो Crypto बैन होने वाला है, तो इंडिया में ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है। फाइनली आरबीआई ने ये कंफर्म कर दिया है। तो अब आप जो टेंशन में थे, जो Crypto में इन्वेस्ट नहीं कर रहे थे सिर्फ इस डर की वजह से कि अगर आने वाले टाइम में Crypto इंडिया में बैन हो गया तो क्या होगा, फिलहाल के लिए न्यूज ये है आरबीआई ने ऑफिशियली बोल दिया है कि ऐसा कोई भी बैन नहीं लगेगा इंडिया के अंदर। फ्यूचर में देखिए क्या होगा वो तो उस बारे में कोई कुछ नहीं बोल सकता, पर आज के लिए ये कंफर्म है अभी के लिए कि यहाँ पे कोई भी इस तरीके का जो बैन है इंडिया में नहीं लगने वाला Crypto के बारे में। तो सब लोगों को एक तो बहुत ज़्यादा मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन इस चीज़ के लिए। और अब आपको जितना इन्वेस्टमेंट करना है Crypto में कर लीजिए। बहुत जल्दी इन लोगों ने जो एपीआईज का भी करके रखा था, जिस वजह से बहुत सारे प्रोवाइडर वो एपीआई को यूज़ नहीं करवा रहे थे, वो भी डेफिनेटली बहुत जल्दी हट जाएगा। तो फ्रीली हम लोग Crypto के अंदर दोबारा से इन्वेस्ट कर पाएंगे जैसा कर पा रहे थे। तो बहुत अच्छी न्यूज़ है ये। तो इसी बात पे अगर न्यूज़ अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.